एक मामी अपने सगे भांजे के साथ संबंध बना रही थी और फिर अचानक कुछ ऐसा होता है कि एक इंसान की वहां पर हो जाती है मौत। आखिर ऐसा क्या हुआ? इस घटना के पीछे की सच्चाई को जानने के लिए आप हमारे वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। नमस्कार, मैं हूं स्वदेश कुमार और तिरछी बात पलवल चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों, यह घटना है बिहार के पटना में fatehpur की। बिहार के पटना में fatehpur में सोनम नाम की एक महिला रहा करती थी, जिसकी उम्र थी 26 साल। आज से तीन साल पहले उसकी शादी हुई थी और उसके पति का नाम होता है सूरज। और तीन साल जैसे शादी के गुजर जाते हैं तो अब उसको एक बेटा भी है। दोस्तों, समय अच्छे से गुजर रहा होता है, कोई दिक्कत नहीं होती है। उसका पति जो होता है वह सूरज, वह कमाता है, खाता है और अच्छे से समय गुजर रहा होता है। तभी दोस्तों उसका पति शराब बेचने का काम करने लगता है और पुलिस उसके ऊपर छापा मारती है और उसके पति सूरज को पकड़ ले जाती है, उसको जेल में डाल दिया जाता है। अब घर के अंदर अकेली सोनम रह जाती है और वह अपने बच्चे को पाल रही होती है। तभी दोस्तों उस सोनम के पड़ोस में एक उनका भांजा था, उस भांजे का नाम होता है आकाश। और फिर जो सोनम होती है आकाश को अपने घर बुलाकर उससे कुछ सामान वगैरह बाजार से मंगवा लिया करती है। तो आकाश मदद कर दिया करता है, ऐसे मदद कर भी दिया करते हैं, कोई बड़ी बात नहीं होती है। धीरे धीरे अब जब सोनम को कोई किसी भी काम की जरूरत होती है तो वह आकाश को बुलाती है और आकाश का घर में आना जाना कुछ ज़्यादा ही हद तक बढ़ जाता है। अब धीरे धीरे आकाश और उसकी मामी जिसका नाम सोनम है, छब्बीस साल की, और आकाश दोनों एक दूसरे की बातों पर हंसने लगते हैं, एक दूसरे के साथ टाइम स्पेंड करने लगते हैं और दोनों को प्यार हो जाता है। अब उसकी मामी आकाश से प्यार करने लगती है, दोनों के संबंध बनने लगते हैं, दोनों एक कमरे में अकेले बहुत समय गुजारने लगते हैं। दोस्तों, इसी तरह से समय गुजर रहा होता है, कोई दिक्कत नहीं होती है। तभी कुछ समय बाद सूरज जेल से छूटकर अपने घर आ जाता है और जैसे सूरज जेल से छूटकर अपने घर आता है तो उसको आस पड़ोसियों के द्वारा पता चलता है कि उसकी पत्नी जिसका नाम सोनम है वह अपने भांजे से ही प्रेम संबंधों में है। तो वह अपनी पत्नी को और अपने भांजे को अपने पास बिठाता है और उनको समझाता है कि तुम ये जो कृत्य कर रहे हो यह बहुत ही शर्मसार है, दागदार कर देने वाला है, समाज में हमारी बेइज्जती हो रही है, तुम ऐसा आज के बाद नहीं करोगे। दोस्तों, वह दोनों को समझा देता है और जो सूरज होता है वह समझता है कि अब ये दोनों ऐसा वैसा काम नहीं करेंगे और सूरज अपने काम धंधे में फिर और सूरज अपने काम धंधे में फिर से लग जाता है। अब दोस्तों, जब सूरज घर से बाहर रहा करता है तो उसकी पत्नी सोनम अपने भांजे आकाश को अपने घर में बुला लिया करती है और दोनों प्रेम प्रसंग करने लगते हैं अपने कमरे के अंदर। दोस्तों, अब इस तरह से मामला चोरी छुपे चलने लगता है। इसी तरह से एक दिन सूरज अपने काम पर जाता है और फिर काम पर जाने के बाद उसको कुछ याद आता है कि घर पर कोई सामान रह गया है, उसको लेने के लिए वह वापस तुरंत उल्टे पांव आता है। वह अपने घर में आकर देखता है कि उसके बेडरूम के अंदर उसकी पत्नी अपने भांजे आकाश को लेकर नग्न अवस्था में लेटी हुई थी और वह वो कृत्य कर रहे थे जो उनको शोभा नहीं दे रहा था। दोस्तों, यह देखकर उसके तन बदन में आग लग जाती है और सूरज जोर जोर से अपनी पत्नी और अपने भांजे से चिल्लाने लगता है। दोस्तों, वह अपने भांजे को मारने पीटने लगता है। उसके बाद क्या होता है, पीछे से उसकी पत्नी सोनम लोहे का बट्ट उठाती है और उसके सर में दे मारती है और वह बेहोश होकर जमीन पर गिर जाता है। उसके बाद दोनों मामी और भांजे उसकी छाती पर बैठकर उसकी गर्दन को धड़ से अलग कर देते हैं।
दोस्तों, उसके बाद उसको बोरे में भरकर वह पड़ोस के ही जंगल में फेंक आते हैं। लोगों को पता चलता है, पुलिस को बुलाया जाता है, पुलिस उस मामले की छानबीन करने लगती है, डेड बॉडी को कब्जे में लेती है और फिर पता लगाने में जुट जाती है। पुलिस को पता लग जाता है कि इस लड़के का नाम सूरज है और फिर पुलिस छानबीन में जुट जाती है। पुलिस का सीधा शक सूरज की पत्नी के ऊपर जाता है और सूरज की पत्नी की कॉल डिटेल्स चेक की जाती है। तो पुलिस को पता लग जाता है कि सूरज की पत्नी के संबंध किसी आकाश नाम के लड़के से हैं, यानी कि उसी के भांजे से हैं, क्योंकि उससे वह घंटों घंटों तक बात किया करती थी। पुलिस सोनम को उठा लेती है, सख्ती से पूछताछ करती है और कहती है कि अब हमें सब पता लग गया है, तुमने यह क्यों किया था यह कांड। दोस्तों, सोनम घबरा जाती है और फिर सोनम सारी घटना पुलिस के सामने बयां कर देती है। सोनम कहती है कि यह हमारे प्यार के बीच में आ रहा था, इसलिए हमने इसको रास्ते से ही हटा दिया। दोस्तों, पुलिस उसको अरेस्ट कर लेती है, उसको जेल में भेज दिया जाता है, उसके ऊपर मुकदमा दर्ज किया जाता है, आकाश को भी पकड़ लिया जाता है। इन दोनों ने अपनी जिंदगियां बर्बाद की सिर्फ और सिर्फ अपनी हवस को मिटाने के लिए, और एक निर्दोष इंसान की इन्होंने जान ले ली सिर्फ और सिर्फ अपनी हवस को अंजाम तक पहुंचाने के लिए। तो कहां तक उचित है ये हवस? आजकल इस समाज में हवस का चाल चलन कुछ ज्यादा ही बढ़ता जा रहा है। तो आप क्या कहना चाहोगे, क्या यह प्यार था? कुछ लोग ये कहेंगे भाई उन्होंने प्यार किया था और वह बीच में आ रहा था, उन्होंने अपना काम कर दिया। प्यार में और जंग में सब जायज होता है। क्या यह जायज था? क्या उसको अपने पति से प्यार नहीं हो सकता था? क्या यह सच्चा प्यार था? क्या प्यार में लोग जान लेते हैं या फिर जान दे देते हैं? जनाब, प्यार में तो लोग जान दिया करते हैं, जान लिया नहीं करते। तो यह प्यार नहीं था, यह सिर्फ और सिर्फ एक हवस थी, वासना थी, जिसको पूरा करने के लिए उन्होंने अपने पति को, उन्होंने अपने आदमी को ही मार दिया। दोस्तों, प्यार की जो डेफिनेशन होती है उसमें जीवन दान देना होता है, और जो हवस और वासना की डेफिनेशन होती है उसमें दूसरे की जान लेना होता है। ये सीधा सा सिंपल सा हिसाब है। दोस्तों, अगर आप हमारे वीडियो को यूट्यूब पर देख रहे हैं तो thanks का बटन आ चुका है, उसका यूज कर सकते हैं। और फेसबुक पर देख रहे हैं तो वहां पर स्टार का बटन आ चुका है, उसका यूज कर सकते हैं। और अगर आपको हमारे वीडियोज अच्छे लगते हैं तो प्लीज एक शेयर जरूर कर दिया करें। यह हमारे ऊपर आपका बहुत बड़ा उपकार होगा कि आपने हमें सपोर्ट किया है। सिर्फ मैं आपसे एक शेयर मांग रहा हूं, अगर ये वीडियो अच्छे लगते हैं आपको तो इसको शेयर जरूर कर दिया करें। नेक्स्ट वीडियो में जल्दी फिर से लेकर आऊंगा किसी सच्ची घटना के ऊपर। तब तक आप खुश रहें, सावधान रहें, रिश्तों की अहमियत को समझें। जय हिंद, जय भारत।